हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 6th Class के लिए NCERT math। Chapter number है 1, Knowing Our Numbers। Try these है पेज नंबर 6 का। इस ट्राई these में आपको क्या गिवन है वो देखिए और समझिए। ये है वो ट्राई these जिसका एक पार्ट पेज नंबर 6 पर है और दूसरा पार्ट पेज नंबर 7 के ऊपर है, दिस वन, जिसमें कुछ जो हिस्सा है इन्होंने करके दिखा रखा है और जो ब्लैंक पोर्शन है वो हमें करना है। और उसके बाद 5 और एग्जाम्पल्स आपको अपनी तरफ से बनाना है और उनको भी इसी प्रकार से सॉल्व करना है। यहाँ पर वैसे है क्या, क्वेश्चन को पढ़ते हैं, समझते हैं और फिर करते हैं। Read and expand the numbers wherever there are blanks. आपको क्या करना है, जो नंबर्स दिए हुए हैं इनको रीड करना है। रीड करना मतलब इनके नंबर के नेम को लिखना है। जैसे यहाँ पर ये दिया किया हुआ है, इन्होंने नंबर नेम लिखा हुआ है, राइट। उसके बाद आपको इनकी एक्सपेंशन करनी है, जो कि आप थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास में करते आए हैं, जिसमें आपको जो है नंबर लिखना है और उसके बाद मल्टीप्लाई करना है उनकी प्लेस वैल्यू को, राइट। जैसे कि 2 है तो 2 की प्लेस वैल्यू है 10,000, 2 मल्टीप्लाई में 10,000, प्लेस 10,000 है तो 10,000 मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ। वंस, पहला डिजिट वंस है, फिर टेंस है, फिर 100, फिर 1000 और फिर 10,000। तो 10,000 प्लेस है 2 की, तो 2 मल्टीप्लाई में 10,000 किया है। तो इस प्रकार से हर डिजिट की जो भी यहाँ पर नॉन जीरो डिजिट्स हैं उनकी जो प्लेस वैल्यू आपको लिखनी है, जैसे यहाँ पे शो की हुई है, नंबर नेम भी लिखना है। तो जो ये पार्ट्स ब्लैंक बीच में छोड़ रखे हैं हमें वो वाले पार्ट्स है वो करने हैं। तो चलिए इनके सॉल्यूशन को करते हैं और फिर साथ में 5 एग्जांपल्स और दूंगा जो कि आप अपनी तरफ से भी ले सकते हैं। और मैं चाहता हूं कि भाई वो वाला आप एक, आप एक असाइनमेंट के तरीके से लीजिए। जब आपको ये वाला पार्ट समझ में आ जाएगा तो फिर आप उसे अपनी तरफ से आसानी से कर सकते हैं। क्लियर है? और अगर आपको ये थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास से आ, आपको आता है नंबर नेम लिखना और फिर सॉल्यूशन करना, तो फिर आप वीडियो स्टॉप कर दीजिए और मैं चाहता हूं कि आप खुद ही इसको सॉल्व कीजिए। और आंसर के, आंसर की, अ, रिवीजन करने के लिए आप फिर वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं, बाद में आप उसको आंसर को मैच कर सकते हैं। ठीक है? और अगर मुझसे कोई गलती हो, हो जाए तो प्लीज़ उसे पहले ही मैं सॉरी कह रहा हूँ, तो आप अपनी तरफ से उसे ठीक कर लीजिए क्योंकि आप इंटेलिजेंट है। ओके, तो चलिए आप फिर सॉल्यूशन करते हैं और let us do. <laughs> Okay, तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, पहले ही जो डिजिट होता है वो होता है वंस, फिर टेंस, फिर हंड्रेड। तो इसको हम एक कलर में कर देते हैं और फिर ये वाला जो है ये है टेन सॉरी थाउजेंड और टेन थाउजेंड, राइट। इसी प्रकार से सारे के सारे जो नंबर्स है यहाँ पे जितने भी दिए हुए हैं ये पाँच पाँच डिजिट के हैं, फाइव फाइव डिजिट्स। तो जो लास्ट की तीन डिजिट है वो है वंस, टेंस और हंड्रेड, और जो ग्रीन वाला पार्ट नज़र आ रहा है उसमें ये डिजिट है थाउजेंड प्लेस की और ये टेन थाउजेंड प्लेस की। तो इसका जो नाम होगा क्लियरली आपको नज़र आ रहा है कि ट्वेंटी थाउजेंड, तो इन्होंने ट्वेंटी थाउजेंड लिखा है और टू के बाद सारी डिजिट्स जीरो है, तो इसलिए इनके लिए कोई भी एक्सपेंडिंग फॉर्म नहीं लिख रखी। और टू क्योंकि टेन थाउजेंड प्लेस का है इसलिए यहाँ पर टेन थाउजेंड प्लेस मतलब टू मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड किया हुआ है। Is that clear? अगर मैं अब इसको और भी अलग अलग पार्ट में अगर डिवाइड करना चाहूँ कि जैसे इसको अलग कलर कर देते हैं टेन थाउजेंड प्लेस को और इसको अलग कर देते हैं। वैसे तो आपको क्लियर हो ही गया होगा कि जो ग्रीन पार्ट है वो ये थाउजेंड प्लेस है और ये टेन थाउजेंड प्लेस है। तो और हर एक डिजिट जितने भी नंबर्स यहाँ दे रखे हैं पाँच पाँच डिजिट के ही दिए हुए हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई दिक्कत होगी, ठीक है। तो आप यही समझिए कि जो लेफ्ट मोस्ट डिजिट है उसके लिए टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई करना है और लेफ्ट मोस्ट के बाद जो नेक्स्ट डिजिट है यानी कि ये वाली ये थाउजेंड प्लेस है तो इसके साथ थाउजेंड मल्टीप्लाई होगा। मतलब अब जो नेक्स्ट नंबर है उसको उसके लिए जो इस्तेमाल किया जाएगा नंबर नेम वो है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड जो यहाँ पे लिखा हुआ है। और फिर ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के लिए जो एक्सपेंडिंग फॉर्म है वो है टू है, तो टू के साथ क्योंकि ये टेन थाउजेंड प्लेस का है तो इसलिए टू मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड किया है, और सिक्स क्योंकि थाउजेंड प्लेस का है तो सिक्स मल्टीप्लाई में थाउजेंड यहाँ पर किया है। Is that clear? Clear हो गया ना? Very good. और अब इसके बाद यहाँ पर तो देखिए चार डिजिट जो है जीरो जीरो दे रखी है, और फिर यहाँ पर तीन डिजिट जीरो जीरो है, फिर दो डिजिट जीरो है, और फिर यहाँ पर एक डिजिट जीरो है। तो NCERT कितने अच्छे तरीके से आपको समझाने के लिए इन्होंने ये तरीका अपनाया है जिससे कि आप अच्छे से समझ पाए कि जो एक एक करके डिजिट्स है उनकी प्लेस वैल्यू को आप समझ पाएंगे कि प्लेस वैल्यू उनकी क्या है, कैसे उनको लिखा जाता है, राइट।
तो अब यहाँ पर हमें सिर्फ टेन थाउजेंड प्लेस की प्लेस वैल्यू को लिखनी थी, फिर थाउजेंड प्लेस की भी आ गई और फिर हंड्रेड प्लेस की भी आ गई, और अब यहाँ पर टेंस प्लेस है और यहाँ पर वंस प्लेस भी साथ में आए, तो सारे डिजिट्स नॉन जीरो है यहाँ पर। क्लियर हो गया? वेरी गुड। तो अब यहाँ ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का तो यही हो गया कि ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड है और टू मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड और सिक्स के लिए सिक्स मल्टीप्लाई में थाउजेंड आ जाता है। और अब three thousand, thirty eight thousand four hundred के लिए अब यहाँ जो है three eight four double zero है तो thirty eight thousand four hundred हो गया। ये थर्टी एट ये थाउजेंड के लिए है, थर्टी एट थाउजेंड, और ये हुआ फोर और डबल जीरो है तो फोर हंड्रेड। ओके, अब प्लेस वैल्यू के साथ में इसकी एक्सपेंशन होगी तो थ्री मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड प्लेस का है ये, तो थ्री मल्टीप्लाई टेन थाउजेंड हुआ ये, तो थर्टी थाउजेंड इसकी प्लेस वैल्यू होती है थ्री की। एट के लिए है एट मल्टीप्लाई में थाउजेंड, राइट, इसकी प्लेस वैल्यू आ गई एट के, एट की, एट मल्टीप्लाई में थाउजेंड, और जो इसकी प्लेस है वो थाउजेंड है इसलिए थाउजेंड मल्टीप्लाई हुआ। इसकी प्लेस जो है टेन थाउजेंड प्लेस के ऊपर है ये, इसलिए टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई हुआ। और फोर जो है हंड्रेड प्लेस पर है तो फोर मल्टीप्लाई में हंड्रेड हुआ है, राइट। इसी प्रकार से ये हुआ sixty five thousand and seven hundred forty, sixty five thousand seven hundred forty. Six की प्लेस वैल्यू जो है वो मतलब थाउजेंड टेन थाउजेंड प्लेस पर है तो सिक्स मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड किया है। फाइव जो है वो है थाउजेंड प्लेस पर तो फाइव मल्टीप्लाई में थाउजेंड है किया। सेवन है ये हंड्रेड प्लेस पर है तो सेवन मल्टीप्लाई में हंड्रेड किया। फोर टेंस प्लेस पर है तो फोर मल्टीप्लाई में टेन किया है, राइट। तो इस प्रकार से ये इसकी जो एक्सपेंशन है वो लिख दी गई है। इसी प्रकार से जो नेक्स्ट नंबर है इसमें हर डिजिट की प्लेस जो है प्लेस के साथ मल्टीप्लाई किया जाएगा। Eighty nine thousand three hundred twenty four है इसकी जो ये जो नंबर नेम है वो लिखा हुआ है इन्होंने। और फिर एट मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड प्लेस का है तो एट मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड किया है। नाइन जो है थाउजेंड प्लेस का है तो नाइन मल्टीप्लाई में थाउजेंड कर दिया। और फिर थ्री हंड्रेड प्लेस का है तो थ्री मल्टीप्लाई में हंड्रेड किया है। और टू जो है टेंस प्लेस का है तो टू मल्टीप्लाई में टेन, और इसी प्रकार से फोर वंस प्लेस का है तो फोर मल्टीप्लाई में वन किया हुआ है। Is that clear? अब बारी आती है हमारे जो सॉल्यूशन करने की। वैसे ही जैसे यहाँ पर आ, सिर्फ एक टेन थाउजेंड प्लेस जो है वो दी हुई थी इन्होंने नॉन जीरो, वैसे ही यहाँ पे सिर्फ एक टेन थाउजेंड प्लेस फाइव है जो कि नॉन जीरो दी हुई है। उसके बाद एक डिजिट और ये ले आए हैं फोर्टी वन, आ, मतलब थाउजेंड प्लेस भी आ गई और टेन थाउजेंड भी आ गई, और उसके बाद टेन थाउजेंड प्लेस है वो आई है, थाउजेंड प्लेस आई है और फिर हंड्रेड प्लेस आ गई, और फिर नेक्स्ट है जिसमें कि टेंस प्लेस भी आ गई, और लास्ट वाले क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर जो आया है वो है सारे डिजिट्स ही यहाँ पर इनको इन्होंने दे दिए है, राइट, जिसमें वंस प्लेस भी आ चुकी है। और ये वाले जो इसके अंदर भी क्या किया है, बीच में जीरो लेकर के आए हैं, इसमें एक जीरो है, इसमें दो जीरो है, तो इसमें तीन जीरो है, राइट। ये जो मैंने दिए हैं ये है आपके लिए असाइनमेंट, जो पांच और एग्जांपल्स इन्होंने करने के लिए कहे थे कि अपनी तरफ से लिखिए, आप अपनी तरफ से और लीजिएगा, ठीक है, उसको सॉल्यूशन को कीजिएगा। तो अब जो ये वाला पार्ट है ये करते हैं। इसके लिए जो लिखा जाएगा वो होगा फिफ्टी थाउजेंड, और फिर यहाँ पर सिर्फ फाइव है, फाइव मल्टीप्लाई में इसकी प्लेस वैल्यू मतलब प्लेस कौन सी है, टेन थाउजेंड प्लेस है, इसलिए टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई किया। यहाँ पर है forty one thousand, forty one और फिर ये तीन जीरो है, right. Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, तो फोर्टी वन थाउजेंड। इसमें अगर हम लिखना चाहें तो जैसे forty one, ones, tens, hundred, thousand and then ten thousand, ये हो जाती है प्लेस, प्लेसेस, राइट। क्लियर हुआ? पांच डिजिट हो जाती है। और फिर जीरो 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 वन फोर, तो हुआ ना ये टेन थाउजेंड प्लेस का है और ये थाउजेंड प्लेस का है, तो फोर्टी वन थाउजेंड। क्लियर हुआ? प्लेस वैल्यू का हिसाब से एक बार मैंने दोबारा से अलग तरीके से बताने की कोशिश की आपको। इसी प्रकार से आगे वाले पार्ट भी हम कर सकते हैं। तो इसमें लिखा जाएगा फोर्टी वन थाउजेंड, राइट। अब आप इसमें ये बात ध्यान रखिएगा, फोर्टी के अंदर यू नहीं आता है, F O U R T Y नहीं होता, F O R T Y होता है। फोर्टी फोर की प्लेस जो है वो टेन थाउजेंड है, इसलिए फोर मल्टीप्लाई में वन के बाद चार जीरो टेन थाउजेंड प्लस में वन थाउजेंड प्लेस का है तो वन मल्टीप्लाई में वन के बाद तीन जीरो थाउजेंड ये होगा। इसी प्रकार से ये वाला जो नंबर है लिखा जाएगा forty seven thousand and three hundred, Forty seven thousand and three hundred. Is that clear? और इसकी प्लेस के साथ मतलब expansion form four multiply ten thousand plus में सेवन मल्टीप्लाई थाउजेंड, क्योंकि थाउजेंड प्लेस पर है ये सेवन, और थ्री हंड्रेड प्लेस पे है इसलिए थ्री मल्टीप्लाई हंड्रेड, और जो और तो कोई डिजिट इसमें बची नहीं, बाकी दो जीरो है तो इसलिए जीरो के लिए लिखने की ज़रूरत नहीं है। ये क्लियर हो गया, इतना पार्ट हमने कर लिया। और यहाँ पर शायद से मैंने कॉपी पेस्ट किया है तो फर्स्ट लेटर सबके छोटे हैं, और मुझे मैं मुझे लगता है कि आपको फर्स्ट लेटर कैपिटल करने चाहिए, राइट। और टीचर्स जैसे कहे आप वैसे कर लीजिएगा, इसलिए मैं तो इनको लेटर को कैपिटल ही कर रहा हूँ। फर्स्ट लेटर कैपिटल, जैसे सेंटेंस का फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है वैसे ही। अब नेक्स्ट है ये वाला पार्ट, इसको करेंगे फिफ्टी सेवन थाउजेंड, ये फिफ्टी सेवन तीन जीरो है, तीन डिजिट है इसके आगे, तो फिफ्टी सेवन थाउजेंड, और फिर ये हुआ सिक्स हंड्रेड थर्टी, राइट। अब इसकी एक्सपेंशन फाइव के बाद, क्योंकि ये टेन थाउजेंड प्लेस पर है तो टेन थाउजेंड किया, प्लस में सेवन थाउजेंड प्लेस पर है तो सेवन मल्टीप्लाई में थाउजेंड, और सिक्स है वो हंड्रेड प्लेस पर है इसलिए सिक्स मल्टीप्लाई में हंड्रेड, थ्री टेंस प्लेस पर है तो इसलिए थ्री मल्टीप्लाई में टेन। क्लियर हो गया ये। नेक्स्ट है twenty nine thousand four hundred eighty five और फोर। अगर आपको ये नंबर नेम लिखने नहीं आ रहे हैं तो मैं आपसे एक बात कहूँगा कि पहले आपको वन टू टेन की जो स्पेलिंग है वो अच्छे से आनी चाहिए, और फिर इलेवन और ट्वेल्व ये दो नंबर्स हैं जिनकी आपको स्पेलिंग आनी चाहिए। वन वन टू टेन पहले कितनी आनी चाहिए आपको, वन टू टेन की स्पेलिंग आनी चाहिए, फिर इलेवन की स्पेलिंग आनी चाहिए और फिर ट्वेल्व की, right. E L E V E N eleven, T W E L V E, एक ये स्पेलिंग आपको आनी चाहिए। उसके बाद आपको जो स्पेलिंग आनी चाहिए वो है ट्वेंटी की, जो कि यहाँ पे लिख रखी है ट्वेंटी, राइट। और फिर थर्टी की स्पेलिंग आनी चाहिए, जो कि थर्टी भी हमने यहाँ कहीं इस्तेमाल किया है, ये रहा T H I R T Y. फिर आपको आनी चाहिए फोर्टी की, फोर्टी भी आ चुका है यहाँ पर F O R T Y. फिर आनी चाहिए फिफ्टी की, ये स्पेलिंग आपको आनी चाहिए।
फिफ्टी के बाद जो नेक्स्ट नंबर है सिक्सटी, ये तो बिल्कुल आसान स्पेलिंग है, sixty, S I X T Y. फिर आनी चाहिए आपको सेवेंटी की, ये भी आसान है, सेवन लिख दिया, ओ ओ वे रह गए ट्वेल्व के बाद, मतलब आपको इलेवन टू ट्वेंटी आनी चाहिए स्पेलिंग यहाँ पर, राइट। इलेवन से ट्वेंटी की स्पेलिंग आपको अच्छे से आनी चाहिए। इलेवन ट्वेल्व तो मैंने लिख दिया, thirty, thirteen, T H I R T double E N, tin tin लग लग जाता है, थर्टीन, फिर फोर्टीन, इसमें यू आएगा, फोर्टीन, फिर फिफ्टीन, फिर sixteen, S I X T double E N, T double E N तो सब में लग रहा है लगभग ट्वेंटी से पहले तक। फिर सेवनटीन, सेवन की स्पेलिंग आएगी, फिर टी डबल ई एन, फिर eighteen, E I G H T double E N, eight की स्पेलिंग, फिर टिन, उसमें दोनों में टी कॉमन आ गया, एट का टी और टिन का टी, एक बार टी आएगा लेकिन। एटीन के बाद नाइनटीन, नाइन, फिफ्टीन और ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी हो गया। एट्टी की स्पेलिंग में तो आसान सी है, E I G H T Y, eighty हो गया। फिर ninety, N I N E T Y, ninety, right. Hundred की स्पेलिंग आनी चाहिए जो कि यहाँ पे हम कई बार इस्तेमाल कर चुके हैं। हंड्रेड के बाद तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि उसके बाद टू हंड्रेड है, थ्री हंड्रेड है, फोर हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड है, सिक्स हंड्रेड है, सेवन हंड्रेड है, है ना, एट हंड्रेड है, तो स्पेलिंग सेवन एट नाइन यही आएगी और फिर हंड्रेड हंड्रेड लगाए जाओ उसमें। थाउजेंड के अंदर भी यही बात चलती है, थाउजेंड की स्पेलिंग आनी चाहिए आपको जो कि यहाँ पे लिखी हुई है। फिर आपको स्पेलिंग आनी चाहिए लैक्स की, राइट, लैक है ये इस्तेमाल करते हैं एल ए सी के, और फिर करोड़, ये स्पेलिंग है। तो ये स्पेलिंग्स आपको अच्छे से आनी ही चाहिए, तभी आप फिर नंबर नेम लिखने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। बाकी तरीका जैसे जैसे कर रहे हैं आपको क्लियर तो होता ही जा रहा होगा। तो यहाँ पर हुआ ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, अब फोर हंड्रेड एटी फाइव बच गया, फोर हंड्रेड और फिर एटी फाइव, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड है, फिर ये हंड्रेड प्लेस है तो फोर हंड्रेड हुआ, फिर एट है एट्टी हो गया, और ये फाइव है फाइव आ गया, एटी फाइव, राइट। अब इसके बाद इसकी एक्सपेंशन है वो लिखते हैं, टू टेन थाउजेंड प्लेस का है तो two multiply ten thousand, plus में नाइन थाउजेंड प्लेस का है तो नाइन मल्टीप्लाई में थाउजेंड, प्लस में फोर हंड्रेड प्लेस का है तो फोर मल्टीप्लाई में हंड्रेड, प्लस में एट जो है वो टेंस प्लेस का है तो एट मल्टीप्लाई में टेन किया, और फिर फाइव जो है ये एक एक्स्ट्रा डिजिट आई है जो ऊपर वाले के मुकाबले में, इसमें ये जीरो था, इसमें नॉन जीरो डिजिट है ये फाइव, तो फाइव मल्टीप्लाई में वन करेंगे।
ओके, अब इसके बाद बारी है इनकी twenty nine thousand, zero hundred place नहीं है तो हंड्रेड वाला नहीं लिखेंगे, एट्टी फाइव होगा सिर्फ। Twenty nine thousand eighty five. Okay, और फिर इसकी expansion two multiply ten thousand place है तो टेन थाउजेंड आ गया, नाइन मल्टीप्लाई थाउजेंड प्लेस है तो थाउजेंड आ गया, क्योंकि जीरो जो है वो इसकी जीरो की नहीं लिखेंगे हम, प्लेस वैल्यू के साथ मल्टीप्लिकेशन। टीचर कहे तो आप लिख सकते हैं, कोई दिखानी है तो अगर टीचर कह दे तो, तो फिर आप इसको लिख सकते हैं जीरो मल्टीप्लाई में हंड्रेड। ऐसे हर एक के अंदर आप इसको कर सकते हैं। बाकी मतलब नहीं बनता इसका, तो कई बार टीचर कहते हैं ना भी लिखो, तो वो आप टीचर की बात मानिए, नहीं तो वो मार्क्स काट लेंगे। जैसे वो क्योंकि सभी को एक जैसा करवाते हैं इसलिए वो ऐसा कहते हैं। अब है एट, एट मल्टीप्लाई में टेंस प्लेस का है तो टेन मल्टीप्लाई किया, और फाइव जो है वंस प्लेस का है तो फाइव मल्टीप्लाई में वन किया। ओके, अब है two hundred eighty five, two hundred है ये और ये एट्टी फाइव है, तो क्या होगा इसका, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ये मैंने शायद गलत बोल दिया, आप कंफ्यूज हो गए होंगे। तो ये थाउजेंड प्लेस का है, thousand and then ten thousand, तो ट्वेंटी थाउजेंड हो गया ये ट्वेंटी थाउजेंड, और फिर जीरो नहीं, मतलब हंड्रेड प्लेस नहीं है यहाँ पर तो इसलिए नहीं लिखेंगे, और ये एट्टी फाइव मतलब ये वाला लिख देंगे एट्टी फाइव। और इसकी जो एक्सपेंशन है वो होगी, ये नाइन थाउजेंड जो है ये हट जाएगा, बाकी ऊपर वाली सेम टू सेम है, राइट। समझ में आया ना आपको? मतलब टू टेन थाउजेंड प्लेस का था, टू मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड किया, जीरो जीरो के लिए छोड़ दिया मैंने, कुछ नहीं लिखा। और टीचर कहें तो आप जो ये थाउजेंड प्लेस जीरो दे रखी है तो इसके लिए भी जीरो मल्टीप्लाई में थाउजेंड कर सकते हैं। फिर हंड्रेड प्लेस पे भी नहीं है, जीरो है तो जीरो मल्टीप्लाई में हंड्रेड कर दिया। एट मल्टीप्लाई में टेंस प्लेस का है तो एट मल्टीप्लाई टेन कर दिया मैंने, और फाइव जो है वंस प्लेस का है तो फाइव मल्टीप्लाई वन कर दिया। Is that clear? Very good. और इसके बाद फिर एक और डिजिट इन्होंने जीरो कर दी, तो ये होगा ट्वेंटी थाउजेंड, मतलब ये ट्वेंटी थाउजेंड एंड फाइव।
ट्वेंटी थाउजेंड एंड फाइव। अब एट्टी भी हट गया यहाँ से, पहले कौन हटा था, नाइन हटा था, है ना। अब जो फिर उसके बाद अब यहाँ पर जो है एट्टी भी हट रहा है तो एट्टी हटा देते हैं, ट्वेंटी थाउजेंड फाइव। और इसकी जो एक्सपेंशन होगी, यही कॉपी पेस्ट अगर मैं करूँ तो टू मल्टीप्लाई में ten thousand, zero thousand place zero है, zero multiply thousand, hundred place भी जीरो है तो जीरो मल्टीप्लाई में हंड्रेड, और ये जो डिजिट है टेंस प्लेस ये भी जीरो है तो जीरो मल्टीप्लाई में टेन करेंगे और फाइव मल्टीप्लाई में वन। सॉरी आप लोगों को डिस्टर्बेंस हो रही होगी, मैंने तो खिड़कियों के ऊपर इतनी मोटी मोटी सोड़े जो है ना, जो काफ़ी पड़ी हुई थी मेरे पास, मैंने वो टांग दी ताकि आवाज़ अंदर ना आए, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत आवाज़ आई जाती है, स्पेशली उनकी रेडी वालों की। अब कितना रोके किसी को, वो तो अपना सामान बेचेंगे ना, और दिवाली तो आज तो दिवाली है तो जिसकी वजह से तो ये ज़्यादा ही आ रहे हैं। तो आप इग्नोर कीजिए, अपनी स्टडी की तरफ ध्यान दीजिए और अच्छे से अपनी स्टडी करते रहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, आपको तो हार माननी नहीं है और अपनी स्टडी करनी है, है ना? यस और नो? यस, वेरी गुड। और आप तो बहुत इंटेलिजेंट है, आपका दिमाग बढ़ाना आपके खुद की जिम्मेदारी है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी स्टडी करते रहिए ताकि आपकी सीटिंग भी अच्छी हो जाए और आप काफ़ी अच्छे इंटेलिजेंट हो जाएं, अपने जो जो आप कर रहे हैं स्टडी उसमें काफ़ी अच्छे मार्क्स आप ला सके, इम्प्रूव कर सके, और आप इम्प्रूव करेंगे भी, I know this. तो अब इसके बाद है ये पांच एग्जाम्पल्स जो मैंने लिए, मैं इसका सोल्यूशन नहीं कर रहा हूँ, इसका सोल्यूशन आप करेंगे, मैं फिर भी बता देता हूँ कि ये जो है डिजिट्स है आपको ये इसी प्रकार से करनी है जैसे आपको मैंने करवाया था। तो जैसे 78 ये थाउजेंड हो गया, 393 हो गया, इसी प्रकार से आप इसकी एक्सपेंशन कर देंगे। जो प्लेस है उसकी वही जो प्लेस है उसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, सेवन टेन थाउजेंड प्लेस का है तो सेवन मल्टीप्लाई टेन थाउजेंड कर देंगे, एट थाउजेंड प्लेस का है तो एट मल्टीप्लाई थाउजेंड कर देंगे, थ्री हंड्रेड प्लेस का है तो थ्री मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, नाइन टेंस प्लेस का है तो नाइन मल्टीप्लाई टेन टेन कर देंगे, और थ्री जो वंस प्लेस का है तो थ्री मल्टीप्लाई वन कर देंगे। वाह, तो इस प्रकार से हमने ये ट्राई दी जो है बहुत अच्छे तरीके से सोल्व कर दिया, इस वीडियो को हमने कंप्लीट कर दिया। अब आप ऐसा कीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको बार-बार वीडियो देखना ना पड़े। देखना मतलब कि आगे पीछे करने में टाइम ज़्यादा वेस्टेज होती है, मैं नहीं चाहता कि आपका टाइम वेस्ट हो, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये है पहले आ, ये तो दिया ही हुआ था आपको सोल्यूशन, और जो करना था पार्ट आपको तीन पार्ट्स तो ये है जो आपको दिखाई दे रहे हैं, और इसके बाद है ये वाले पार्ट्स, चार पार्ट्स और आ गए, फिर एक पार्ट था ये, और ये है जो आपको करना था। ठीक है, ये जो इन्होंने पूछ रखा था ये वाला पार्ट मैंने ऊपर लिख दिया है। क्लियर हो गया? Very good. Then okay, always have a great time, bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करेंगे नेक्स्ट कोई सॉल्यूशन, नेक्स्ट कोई ट्राई दीज. बाय.